तो सबसे पहले तो मैं ये कह दूँ कि जिनके मिसाल दुनिया में नहीं है अप्पा जी एक गाईका थीं, कलाकार थीं लेकिन हम लोगों को सुभागी मिला बतौर शिश्चियो उनको एक व्यक्तित्व की भी रूप में जानने का, गुरु के अलावा एक व्यक्तित्व की रूप में जानने का और क्योंकि लंबा साथ रहा, 19 साल का, 20 वर्ष का तो इस समय में, इस पूरे दौर में जैसा उनको जाना मुझे यह लगता था कि कुछ व्यक्तित्व शबदों से परे होते हैं कैसे उनकी मीमानसा करें, कैसे उनकी प्रश hindसा करें कैसे उनके पूरे व्यक्तित्व के बारे में कुछ प्रकाश डालने के भी दृष्डता करें इसलिए कई बार जब आप लोग हमसे कहते थे कि अपपा जी के बारे में कुछ बताईए तो मुझे लगता था नहीं, हम उनकी उपर एक एपिसोड करेंगे, तो मैं सबसे पहले तो यह कह दूँ कि आज का एपिसोड गुरू के बारे में, जीवन में गुरू बड़े भाग इसे मिलता है, यदि आपने सच्ची साधना की होगी, तो गुरू का अश्रवात मिलेगा, गुरू को ढूंड़ना यह भी शिश्य का एक काम है, उसके लिए आखे भी चाहिए, वैसी वृत्ति और वैसी आत्मा चाहिए, और गुरू मिलने के बाद भी गुरू कृपा हो, यह भी जरूरी नहीं, और गुरू कृपा जसके पास उपर हो गई, उसे संसार, जीवन, सभी रहस्य, सारे मार्ग समझ में आने लगते हैं, तभी कहा है कि गुरू गोविन दोव खड़े, काके लागू पाय, बलिहारी गुरू आपने, गोविन दिव बता है, तो मैं आज थोड़ा सा आप लोगों को समय लेते हुए, यह बताना चाहूंगी कि मेरे जीवन में गुरू का क्या स्थान रहा और कैसे, मैं बहुत छोटी थी जब मिर्जापूर में पिताजी पोस्टेट थे, और मिर्जापूर की एक सबसे अच्छी खासियत थी, कि वहाँ पर पूर मिर्जापूर बंग के जितने भी मारे कलाकार थे, बनारस के कलाकारों का मिर्जापूर लगाताराना होता था, विंद्याचल उच्छा हो, या कभी कजरी मेला हो, सभी जितने आप सोच सकते हैं, बड़े कलाकार सब आते थे, उनको 5-6 बरस में से देशुरी देवी जी को म सबसे पहले मेरी जो छवी है, मिर्जापूर में ही देखा हूं, और उस समय अप्पाजी बड़ी सी लाल बिंदी भी लगाती थी, सर ढख कर के गाती थी, ये बात होगी मेरे खाल में, 73 की, 74 की, और मज़े की बात ये है कि उसके तुननद बात पिताजी के बदली हो गई ज मेरी मा बहुत बड़ी भग थी अप्पाजी और पूरा बंग की गायकी की, वह हमेशा मुझे याद है कि जितने भी जो चाहिती है, पूरवी है, उनके लिए मेरी मा का विशेश आगरा होता है, तो सीखो, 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 तो मन में कहीं न कहीं वृत्ति में वो बात पूरें रह गई, और फिर हम पहुच गए गोरकपूर, गोरकपूर पहुच गए जो भोजपूरी छेत्र था, भोजपूरी आंचलिक संब्रदी थी, वहां की संसृति, और वहां पर मैंने सीखना शुरू कि हमारे प्रथम गुरु जो अप्चारिक गुरु थे, शुजात और सारी चीज़ें गाते थे, उनके साथ मैंने पांच साल, छे साल क्लसिकल सीखा, उन्होंने बैठने का तरीका, गाने का तरीका, सांस लेने का तरीका, आवाज लगाने का अंदास उनसे सीखा, राग रागनी के साथ गजले भी सिखाई, उन्होंने सब सिखाई, लिकिन पूरव अंगमन में बसा रहा फिर समय बदलाव गुरकपुर में मैंने उस्ताद रहा तलिखांस आप से सीखना शुरू किया जो कि पटियाला घराने के कलाकार थे लकनो उसे गुरकपुर आये थे और बेजोर ठुमरी दादरा गाते थे क्लैसिकल के अलावा में लेकिन उनक खतरनाग गाते थे उनका गाना बारहों सुर वाला गाना था बेदर के ताने लेकर गाते थे जो कसे यमन में आना यमन से केड़ार में जाना और मुझे लगता था कि कभी ऐसा गाना बजाना में बिकर सब Dag रहत साब खां साब से सबसे बड़ी सीखने के कच्छी उमर में एक बहुत बड़ी प्रेणा मुझे ये मिली कि लक्ष ये समझ में आ गया कि गाना बजाना ऐसा खतरनाक होता है कि सुर्यदी हो तयार तो कला कर क्या क्या नहीं कर सकता है रहत साब पे अलग से एक एपिसोड करूँगी क्योंकि वो डिजर्फ करते हैं कि उनके बारे में इतनी सारी बाते बताई जाएं क्योंकि बहुत सारे लोग उनके बारे में नहीं जानते हैं उनसे मैंने ये भी सीखा रहत साब से किस तरह से सच्चे कलाकार को किसी के मोताजी नहीं होनी चाहिए बाजा है नहीं है तबला है नहीं है बिजली चली जाए बीच में सच्चा कलाकार तब भी बांध लेगा शोताओं को शो मस गो ओन ये मैंने उनसे सीखा मैंने उनसे सीखा कि कैसे एक कलाका जितनी शद्धा से घजल गा सकता है निर्गुन गा सकता है उतने ही तैयारी के साथ एक ठुमरी को भी निभा सकता है एक भोशपुरी लोगीत को निभा सकता है वो चौनुखी थे और मुझे इसलिए जो बहुत सारा वैविध्य आपको मेरी गाई के में दिखता है लोग गीतों के अलावा वो राहत साहब की देन थी वहां से मैं लखनुव आई और लखनुव आने के बाद भी हर हफते गोरफुर जाती रही रहत साहब से खास सीखिने लखनुव आने के बाद जो भोजपुरी जो पूरब की संस्कृती मेरे भीतर वसी थी लखनुव बिलकुल सौफियाना शहर बोली अलग बड़ी ठहरी वह भाषा लेकिन भाद खंडे में अच्छा लगा कि वहां भी पंडित गनेश प्रसाद मिश्र जी थे जिनसे मैं सीख रही थी और पंडित गनेश प्रसाद जी असाधारन गुरू काशी के बनारस के पंडित धरनात मिश्र जी भी वहीं पर थे उस समय उस समय इस वर्ष जिन बॉप्टर प्रफेसर कमला श्रिवास्तो जी जो समय हम लोगों को थियोरी पढ़ाती थी और जितने भी लोग गीत या एक्स्ट्रा एक्टिविटीज होती थी तो कमला दीदी हम लोगों को सब को साथ लेके जा दीदी प्रफेसर किनोत के कृष्ण कुबार कपूर सर थे हम के साथ तो बहुत एक अच्छा चार-पांच वर्ष सीखते हुए बीता, सीखते हुए यह बीता कि हम भातकंडे की ओर से बता और गायक हम लोग कारिक्रम देने लगे, मैं इंडिविजुली प्रोग्राम देने लगी, मैंने बहुत कुछ सीखा और लखनों में भी आकर के थो सकती थी गाते हुए तो भातकंडे में क्लैसिकल करियाज हमारा चल रहा था और यह 88 का हिस्सा है कि 88 में प्रिंस्पल भातकंडे सुनेंट शंकरवस्थी जीने मुझ से कहा कि हमें उसमें एक नियम था कि हम लोग जो कॉंपुटिशन भी जीते थे उनको अपनी प्रतियोगता में हिस्सा लेकर के अपना प्रस्तुती देनी होती थी तो मैंने भी मुझे याद है बिहागडा मैंने सुनाय था मैंने बिहागडा मेरा चोईस था और बिहागडा मैंने 25 मिनट का सुनाना था तो पता चला कि रो जी उनकी प्रस्तुती है तो मैं तो बिल्कुल लालाइत हो गई एक्साइटेड हो गई और यह सोच करके कि उनको सुनने का भी मौका मिलेगा और सुनाने का अवसर मिलेगा जैसा होता है कि उस समय से पहले आ गई थी और बैठी थी तो हम प्रिंस्पल जो अवस्थी जी थ नहीं माल नहीं इनकरा के लिए चलो तो अप्पा जी ने कहा आहा रे बहुत बढ़िया जवारी दार आवाज हो तो हार तो चल्बू हमरे संगे कलकत्ता मैंने ऐसे करके उनको जहां पहले तो मैं पाओ चूने के लिए मेरे हाथ मीचे थे उनकी सिर्फ आवाज सुन रही थी क्योंकि आज़गल के शिश्चों का नहीं जानती हम लोग जिस तरह से सीखें हम लोग को गुरू के आँखों में आखे मिलाने की भी संसकार नहीं थे और यह कहते हैं उनका चेहरा बिल्खुल मेरे सामने कितना प्यार उनकी भीतर चलगू तो मैंने ऐसे करके उनको देखा और हाथ बस ऐसे जोड़ लिया और मुझे लगा कि कुछ ठीठा गाये होंगे जो आज गुरू जी अप्पा जी कहने चलने को साथ में सिखाने के लिए तुरंत मा ने कहा कि अरे बेटी की तु शादी ते हो गई है इसकी शादी है अगले महिने तो यह जान ही पाएगी लेकिन मैं इसको मिशा आपकी चीजे सुनाती हूँ और मैं इसको कहती हूँ कि आपके जैसा बनना है आपके जैसा गाना है तो अप्पा जी हसी मुस्कुराई और अप्पा जी ने कहा कि ना ना वो भी बहुत जरूरी है ब्याशादी बहुत जरूरी है शादी बिल्कुल करो और बाद में फिर ये बात है जब मेरी उम्र 21 बरस की थी और विवा मेरा तय हो गया था और शादी होने वाली थी मेरे मन में ही आया कि क्या सुन्दर अफसर था लड़कियों को देखो यही होता है शादी के बाद अब मेरा विवा हो जाएगा एक इतने बड़ी कलाकार बुरू ने मुझे खुदी आगे से कहा कि तुम में संभावना है मैं तुमें सिखाऊंगी और ITC कलकटा ले चलने को कह रही है और मैं फिर बंदनों में हूँ ब्या हो रहा है मैं कहां से जाऊंगी बाद समाप्त हो गई और मेरा विया हो गया विया के बाद जैसे हर लड़की अपने संसार में बहुत सुखी होती है दिन बीतने लगे इस बीत में आकाश्वानी की मैं ग्रेड़ेड आर्टिस्ट हो गई तो कॉंसर्ट में जाती थी ऐसी बनारस में एक कॉंसर्ट हुई जिसमें की शर्द रेलवे में थी ओ कॉंसर्ट सुनने के लिए अप्पा जी आएं थी तो लोगों ने मुझसे कहा दिखो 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 घिलचा देवी जी है मेरे ब्याह हो गए थे बच्चे हो गए यह बात है शत्पत चानबे की च्छानबे की तो मैं गई उनको देखा मैंने उनको प्रणाम किया तो अप्पा जी ने ऐसे आँख देखकर मुझे किया मैं सारी बाते आपको बतारीव कैसे बीट हुई और उसके बाद आशिरवाद्य बात खतम हो गई फिर एक बार आयुध्या पती देव थे तो मैंने कहा कारिक्रम कराना है अप्पा जी को बुलाते हैं मुझे याद है कि उस बार मैंने फोन मिलाय तो इस सुननंदा जो मेरी मंत्री जी ने फोन करके मेरे पतीदेव से कहा कि आवस्थी जी आवयोध्या के बाद जाएक बास जाएं का आशी का कारेभार समधा लिये इन्नों उन्हें अनदर आकर कि कहा मुझ से कि ट्रानसफ़र हो गया है मारा बनारस डीयम अध़े से दीम बनारस और मैंने हैसे किया 53 में हमारे उस्तार जुराहत साथ थे उनका इंतकाल हो गया था शुजात साथ और पहली हो चुका था और मैंनि अपटार्ण कर लिया था कि मैं किसे सीखूंगी Erst मैं उसी सीखूंगी me मैं मन से जूर चुकी मैं मैंने का मैं मैं Appyji से सीखना चाहते हूं बनारेस पहुंचे नवरात्री के दिन थे इन्होंने चाड सम्हाला और मैं सीधे गई नाटी उमली अप्पाजी के पास हम दोनों साथ के थे हम और पतिदेव बच्चे भी थे और हम गए हमने उनसे बताया उनको भी लगा होगा कि भई मैंने सोचा मुझे लगता था उनको तो नहीं कि भई सारी अफसरों की भई वाइबस को सीखने के बड़ा शौक होता है बड़ा गाना है तो मुझे इस बात का बड़ा वो रहता था कि कहीं ऐसा कोई तो नहीं सोच रहा रिल टलेंट कई बार आपकी प्रतिभा की उपर आपका जो वाहरी आवरण है वो हावी हो जाता है लोग आपको वैसे ही एसेज करते है अफसर की बीवी हैं डेमस आपकी बीवी हैं मैं क्या थी, मैं कौन थी उसको लेकर मैं बहुत मैंने एक बैक सीट ली हुई थी विवा तो आपपा जी ने कहा कि ठीक है बेटा अच्छा दिन देख लेते हैं और तुम आओ, पूजा करके शुरू करेंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि कुछ सुनाओ तुमार जी अब मैं तो संकोच में गड़ी जाओं, एक तो विवाह के बाद कारिक्रम देना एक अलग बात है, इतनी जो साक्षा सरस्वती आपके सामने बैठी हूं, और कहें कुछ सुनाओ, हमने कम कुछ नहीं सुनागे, आप बस सिखाईए, और आप बस ये समर लिजा कि मुझे कुछ नहीं आता, तो मुस्कुराईयों बोली कि कैसे नहीं आता, थुम्री सुनी हमने तुमारी, वो सुनुआ के तु सुनावत रहलू, हम सुन ली है, तो मैं समझ गई, वो सारे गमा की बात कर रही थी, और मैं संकोच में गड़ गई, कि हाई हाई, अपपा जी ने वो सुना है कितना खराब गाय था मैंने हो और मैं सोचने लगी बहुत सारी बाते, तो जितने सब लोग थे, वाह सुननन्धा थी, नागेंदर दूबे थे मेरे खियाल में और प्रकाश भाया थे, रूपान सरकार भी थी मेरे खिल में, और सब लोग थे, कहीं लोग थे, अपपा क्या ह तो रहती थी, हमें अभी भी लगता आपा यहीं पर है, और उनुका नहीं सुनाओ, सुनाओ, सुनाओ भई, तो आपा जी पेलट के बोली, ठुमरी सुनाई थे ना इसने पहाडी में, जैसे सुनी, अपा जी बोली, ठीक तो है, सूर में हो, सब कुछ ठीक है, अच्छा है, अमने का नहीं आप मत बोलिये, मुझे कुछ नहीं आता, अपपा जी ने एक चीज कही उस दिन मुझसे, कि बेटा हम सिखाएंगे, क्योंकि ले में हो, सुर में हो, बहुत अच्छी आवाज है, लेकिन तुमने जो गुरुओं से सीखा है इतने बरसों से, वो तुमारे गले म बेटा है, और ये बनारस घराने की जो चीज है, इसमें बड़ा चैन, ठहरा और सुकूण यह, इसको सीखने के लिए पहला भी बहुत सब कुछ अच्छा है, जो सीखा है, लेकिन ये नया सीखने के लिए, मैं यह नहीं कह सकते कि पुराना भूलो, लेकिन नया सीखने के ल अलग समर पड़ चलिया। मैंने अप्पा जी से कहा कि अप्पा जी न मेरी कोई वाकात, न मेरी कोई हैसियत, न मेरी कोई पहचान। मैं पांच की बरस की थी जब से सीख रही हूं। मैरे विवाग को दस बरस हो गई, 98 की बात है 99। और अब गुरू कृपा से मैं आपके चरणों में आने का सवभाग मिलाएं। आगे भविश्य तो मैं जानती भी नहीं। मैं तो यह भी नहीं सुचा था कि शारे गम और अंताक्ष्री में मुझे जाने का अफसर मिलेगा। यह जो मेरे अंदर के जी जी विशा थी के विवाहित होने के बाद भी धीरे धीरे चीटी की तरह से मैं चलती रही अपनी मन्जिल की तरफ। लेकिन आप से सीखने के लिए मैं ही मानती हूं मुझे कुछ नहीं आता आप मुझे साह से सिखाएं। और मेरी पूजा हूई और सीखना शुरू हो गया उस दिन से। तो आज मैं आपको सुनाती हूं जो पहली चीज उन्होंने मुझे सिखाई। भार्वी के बंदर श्री ठुमरी है। आपको सुनाती हूं आपको सुनाती हूं आपको सुनाती हूं आपको सुनाती हूं भार्वी अपका जी का बहुत तयार बहुत प्रियों बाजू बंदर खुले खुले जायरे। आपको सुनाती हूं आपको सुनाती हूं आपको सुनाती हूं जादू की पुडियां आर भरा भरा मारी। मोरा आचरा उड़ी उड़ी जायरे। मोरा आचरा उड़ी उड़ी जायरे। आजू बंदर खुले खुले जायरे। तो यह पहली ठुमरी थी। जिसमें कि जैसा मैं आज गाप आनी हूं ऐसा तो कूछ नहीं। आज भी नहीं गाप आती हूं उसमें भी हिम्मत रही दिगाने की। अपका जी को जानने के बाद सबसे बड़ी चीज। मुझे लगता है कि और यह आप भी इस मेरी अनुभव से एक बात को गाठ बाद में। गुरुवां का भाद सम्मान किया करें। माता पिता का। क्योंकि इन तीनों में एक ऐसा गुण होता है जो आप में नहीं हो संसार में बिरले लोगों में। वह है धीरज। लेकिन धीरज नहीं छोड़ते हैं। और पूरे मनुयोग से लगे रहते हैं लगे रहते हैं। परिणाम कभी न कभी तो आता ही है। अप्पा में इतना धीरज था। मुझे अभी भी लगता था कैसे गा लेती हैं। अप्पा ने भी उमीद नहीं छोड़ी। और सबसे बड़ी बात गुरू सिर्फ अनुशासन से नहीं बनता। गुरू बनता अपने बड़पन से, अपने स्ने और लाड से। अप्पा जी से जुड़ना अपने अपमे एक संस्था, अपने आपमे एक परिवार थी। उनसे जुड़ने का मतलब यह था कि आप गाना तो सीखेंगे, आप घर ग्रेस्ती सीखेंगे, आप सदबुण सीखेंगे, जीवन जीने की कला सीखेंगे। गुरुशिश्य परंपरा में सबको सिखाती थे मेरा तो विवा हो गया था, बच्चे हो गया थे सुननदा का ब्याव नहीं हुआ था, रुपान का ब्याव नहीं हुआ था और आदर्णिया मुन्नी दीदी, सुधा दत्ता दीदी जो सबसे हम लोगों के लिए बिश्यमें अप्पा की जगह वही है वे भी रहती थी, तो एक परिवार जैसा और इन लोगों का ब्यान ही हुआ था, तो जब भी कुछ खाना बने तो रसोई में, बनाना सीखना भी, अप्पा जी वो भी बताती थी कोई आया है थी, उससे कैसे पेशाना है कितना बोलना है, कब नहीं बोलना है ये स्कूल्स में नहीं सिख्राय जा सकता ये घर की तरह से जैसे माबाप सिखाते हैं, वैसे अप्पा सिखाती थी और गीत संगीत में जो सबसे बड़ा भाव ठुमरी का है अध्यात्म और शंगारता और चंचलता भक्ति अध्यात्म शंगार और चंचलता ये चारों जिसमें नहीं है, वो भारती संगीत को साध नहीं सकता और अप्पा जी 89 वर्ष की थी जब गई थी अन्तिम समय तक उनके वीतर एक 8 साल की गुडिया रहती थी एक 16 वर्ष की शोडशी रहती थी और एक 100 वर्ष की जैसे कोई साध भी रहती थी तपस भी नहीं रहती थी उनका पूरा जीवन ही ऐसा था बचपना ऐसा चुटी सी बातों में खुश हो जाना उन्हें गुडियों का भ़श शौक था कई से भी जाएं गुडिया लेकर आएं विदेश से जाएं तो अपने शिश्यों के लिए कुछ न कुछ मेरे लिए मुझे याद है पफ्यूम सेंट लेकर के जड़ोर का लेकर के अपपा जी आई थी जब परिस कहीं थी इतना वे स्वेंप कर देती थी इतना बाटती थी उनके कुछ किस्से हैं क्योंकि गीत संगीत की तो बहुत सारी बाते हैं जो अपपा का मान भी पक्ष दिखलाते हैं कि अपपा एक बार याद है मुझे कि हम लोग बनारस में थे और विंध्याचल उत्सा हुआ मिरजापुर में तो अपपा झी ने हम लोग उसे का चलो चला जाएका हम लोग का कारीक्रम अगले दिन था अपपा झीने कहा कि एक दो पहले WH festivals क्योंकि उस दिन सितार देवी जी का का करीbooksने वाला था उनकी पर्स्रतिति ती हैं पंडेत किशन महाराज जी साथ में तबले पड़ते हैं अपपा जीने कहा देखा सितारा देवी नची हैं बहुत बरस हुए उनके नाच देखे चला एक दिल पहले हम लोग सब लोग चला जाई वहीं पर आसी मोज होई वहीं पर उनकर के हम लोग कारिक्रम देखें एक दिन पहले लेकर गई दिखाना ये भी गुरू का काम है दुछे कलाकारों का गाना बजाना सुनाना उनकी कला दिखाना अगले दूनका कारिक्रम था अब मुझे यादि शिवरातरी से एक दिन पहले की बात है फरवरी की बात है तो कारिक्रम चल रहा था है लोगों ने किसी ने इसे फर्माईश कर दी और कहा अप्पा का नाम लेके राम राम राहूल कि गिरजा जी कजरी हो जाए। मुट्ट बड़ा पंडाल सा था बना हुआ। अप्पा जी हंस कर के बोली है। नारे फागुन के महिनवा में कजरी सुनबा राहे दा यी बेसुरी फर्माईश जाए दा चैती एती गावे के मनों फागुन होरी होरी सुना। वो सज्जन नहीं माने आज ता कहनवा मानव राधा रानी हो जाए। अप्पा जी हंसी मुस्कुर आई। बली तब फिर जानला हम कजरी गई बे आउकरे बाद दी बर्खा बरसी तक तू लोग जागा रा बूच्छा सम्हाला। हम तानकुरे पिथे सुननदा भी थी रुपान भी थे। कारेक्रम हुआ। उन्होंने इधर कजरी शुरू की और उधर खागुन में मेघ आकाश में उमढने लगे और थी दीरे पानी बरसने लगा। इतना पानी बरसा इतना पानी बरसा कि मुझे याद है कि पानी बरसते में हम लोग वापस बनारस राय शिवरात्री की रात थी। मुझे इसलिए नहीं भूलता क्योंकि उसी रात आकर के हमने काशी विश्णात मंदिर में मंगलार्ती करके तीन-चार बड़े के दर्शन किये, रात कारिक्रम के बाद चल दी हम लोग और मैं सिहर उठती हूँ आज भी ये सोच करके कि उन्होंने एकदम ललकार कर कहा था कि फर्माईश मत करना पानी बरसेगा और पानी बरसा कुछ लोग कह सकते हैं संयोग है लेकिन एक नहीं कितनी बार मैं देख चुकी हूँ कि अपपाजी के गाने से में एक बरसे बे मौसम की बारिश मैंने देखी है ये गाने का तब है एक बार अपपाजी शौकीन भूँ थी कपड़ों की अच्छा खाने की जेवर की जब भी कि मुझे शौक था तो हमेशा हमारे साडियों को टोके हमारी अधियम नई अग उठी पहने होंगे तो का रे निलम पहनी का रे या पेंडेंट और कुछ भी पहना तो वह नौरतन का है तुरांत हाथ में लेकर ऐसे करके और देखती थी और जैसे मा मा जैसे देखती है बिल कि होली हमना अगे नौइडा में लेकिन अनि-च्राथ करिकर लिभा उर अप और वको कारिकरम से रहते ही म। अप्पा जी को पता चला आपपा जी ने कर देखती महीं मना करते तो बड़े गुरु के अशिरवात से कारिक्रम मिलता है और तब मैंने दूसरी सीख अप्पा से सीखी यो दारता सिर्फ कहने में नहीं करने में भी आचरण में होनी चाहिए अप्पा जी का अरिदा इतना विशाल था और मैं कारिक्रम देखर अगले दिन वापस आई तो मैं जब जाने लगी मैंने का अप्पा मैं क्या लाओं तो मुझसे बोलिए काम करो सब को यह अच्छा लगता है कि हम सफेद रंग और सुनेहरा रंग बहुत पहिंते हैं सफेद रंग की साड़ी लाते हैं लेकिन गर्मी आ रही है बढ़िया हल्की गुलाबी साड़ी चिकन की ले आना मुझे एतनी खुशी वही कि अप्पा तो कभी कुछ कहती नहीं कभी कुछ बोला नहीं उन्होंने मैं एकदम बैस जो चिकन की सूती साड़ी लेकर की आई और रंग देखे वा भई वा वा करके इतनी आनंदित और होली के दिन उन्होंने वही धोती पहनी तो रंग जिस द विजली भाग देख रहे थे तो अमने का साड़े साथ बड़े की फ्लाइट है आते हूं तो अप्पा जी ने कहा कि सुनंदा रूपान सब लोग आ जाओ खोली तो फागों तो हसी ठोली का मौसम है और है कि इस समय आज आज अवस्थी को बनाया जाए तो मैंने का साड़ी निकालो अपनी जितनी साड़िया निकालो वो निकालो जो तुम ज्यादा पहनते हूं मैंने का ठीक है हम लेकर आए साड़िया धोतिया और जब मैं लेकर की आई तो सुनंदा रूपान को अप्पाजे ने कहा सब लोग तुम लोग सीधे पल्ले की साड़ी पहनो यह पहन ली हम लोग अब गूरु का अदेश कैसे मना करें सबने साधियां पहन ली सीधे पढ़े हम तो खर पहन इती इन लोगों ने भी पहन ली और अधी सुननदा रुपान सुन रही हो इस किसे को तो उने पता होगा और उसके बाद इन से फोन पर बात हो रही थी अबनी यह बोले बस हम पहूँचने वाले नॉइड एंडी और रज़ गर भी सक तो मैंने बताया अपपाजी को अपपाजी वसी आने वाले हैं अपपाजी बोले बस बस तुम लोग साधक करके बैठ जो जमील पर गेट खुला आवाजा अगी अभी शागए जैसी अंडर ंंटर किये तो अंदर क्या देख रहे हैं तीन एक जैसी सेहत वाली एक जैसी कदकाठी की स्त्रियां सीधे पल्ले की साड़ी पेने सर ढखे ऐसे उपड़ू करके ऐसे करके बैठी सर जुकाए हुए सर ढखे हुए अवनीश चकरा गई क्या हो रहा है अपपा जी आई और अपपा नी हसके बोली कि बताओ दमाजी इनमें से कौन है तुमारी वाली मालिनी कौन सी पहचानो तो अवनीश तो बिलकुल चकरा गई क्योंकि इनकी तो कोई साली अली भी नहीं और इनको विलकुल आधा थी नहीं इस तरह कि हसने लगे यह समझे कि अपपा जी मजा कर रही बोले नहीं नहीं बताओ और अपपा हसके बोली गलत हाथ इदी पकड़ लिया तो अब समले ना उसी का हाथ पकड़ना पड़ेगा हमारी दोनों सक्षियों का ब्यात अब तक मदा पहचाना और उसके अदे इतना लजाए और जैसे ही गलत हाथ पकड़ा तो अपपा जोड़ से बोली है बुरा ना मानो होली है यह जो घटना है आप इससे यह समझ सकते हैं कि जिस इंसान के व्यक्तित में जीवन में रस नहीं है उत्सव धर्मी जो नहीं है वो कहां स जिसके भीतर उत्सव धर्मी जो नहीं वो कहां से जग आएगा रस होना तो सबसे जरूरी है बताओ दमाद जी यह मां की तरह एक जो मतलब हमने तो ऐसा मतलब सभाग ऐसा रहा कि अपपा जी से जुड़ करके महाविभूतिया होती कैसी है यह जीने का और देखने का बहुत निकट से अवसर मिला आप में से कई लोगों ने पूछा है कि मैं देख रही हूं सवाल किसी ने पूछा है कि क्या वो बनार्सी बोलती थी जी हाँ वो सिर्फ बनार्सी बोलती थी आदिकतर और हमेशा जब ह वोगों जब बोले कि ए ए सुना हो हरी मतर बजार मिलत हो वह मगावा आज आलू के चाप बनाएंगे मतर भर के तो आपा खाने पीने से लेकर हर चीज पान लगाना सारे सीरियल्स देखना सारे जितने भी आप समझ सकते हैं जीवन के और हर व्यक्ति के जीवन में रस लेना हर व्यक्ति क्या हाल चाल कुशल अपपा जी जिस दिन नहीं रही हैं उससे एक सबता पूर उनसे बात हुई छट पे दिवाली पे और उसमें भी वो तुरंत बाबू कैसे हैं बेटी कैसे हैं काना कैसा है और कुह काना सबसे उनकी बात हुई सबको न अशरवात दिया इतना इतना सबके लिए चिंता करना सबके लिए चिंतित रहना उनके परिवार में उनके रिष्टदारों में उनके शिष्यों में किसके पास क्या कमी है और गुरु ऐसा मैं सबको देखती हूं कोई ट्यूशन लेकर के पढ़ाता है कोई फीस लेकर पढ़ाता है हमारी गुरु में आज तक हमसे कभी कुछ नहीं मागा जो दिया शिश्यों ने अपने मन से दिया इतनी पवित्रता के बाद ही गुरु का ज्ञान साधना लिये होता है मुझे यह लगता है यह जी विद्या कहां से आएगी जो गुरु के ज्ञान में आएगी अपपा जी ने हमको 2006 में जब कहा कि हम तुम्हें अप गंडा बांधेंगे तब तक सीखते वे उनसे साथ बरस हो गए तो मैं बड़ी प्रसंद और बड़ी आहलादित कि अपपा ने गंडा बांधना स्विकार किया सीखने के साथ बरस बात तैयारियां शुरू ही कैसे होगा क्या होगा तो मैंने अपपा ने से पूछा कि क्या होता इसमें क्या करना अपपा जी ने का कुछ नहीं जो तुम्हारे एक्षा हो और जब गंडा बंधन का कारेक्रम हुआ तो उस दिन पंडिक छनवुलाल जी भी थे शायद साजन भया जी वो थे उनकी भावी थी किशन माराज जी थे और जो काशी के परंपरा है कि पहले मेरा गायन हुआ अपपा जी बगल में बैठी थी और जब गायन हो गया तो फिर सब को देखकर बोली क्यो भाई काशी के विद्वत जनो आपका क्या कहना है यदि आपकी सहमती हो तो ग गंडा बांधा जाए उस समय गुरु ज्यान देता है शिश्य को जो आज तक मेरे पास है और वो एक गोपनी है इसलिए हमारे साथ ही जाएगा हम जिस शिश्य को गंडा बांधेंगे मुसको बताएंगे लेकिन एक चीज जो सबसे बड़ी मैंने अप्पा जी के साथ सीखी वो ये शुद्ध व्यक्ति ही शुद्ध गाना बजाना कर सकता है अच्छा गाना बजाना करने के लिए आपकी आत्मा भी पवित्र होने चाहिए ऐसे ही सब कुछ नहीं गा सकते हैं मैंने कितनी बार उनके साथ दैवी अनुभव जीये हैं और देखें कितनी बार जी आप में से कई सवाल मुझे कोई कह रहा रसके भरे नहीं अब आप कुछ उनके बारे में और भी पूछना चाहें क्योंकि उनकी बातों पर तो मैं किताब लेख सकती हैं इतनी बाते हैं कुछ से यद्धी उनका सबसे बड़ा मुझे आशिरवाद ये भी मिला कि जब जुनून के शो में मैं गई देखें गुरू की सबसे बड़ी प्रमारिक मैं जब जुनून में गई तो जुनून में जाने के लिए मैंने अप्पा जी से जब बताया तो अप्पा जी ने कहा कि तू कारेक्रम म अपने अपने उपर कुछ दबाओ में सूश किया, बिल्कुल रोहित दबाओ इस बात का रहता है कि हमेशा आपके साथ नाम जुड़ा है, देखिए कुछ लोग तो इस तरह के होते हैं जो सोचते हैं कि अप गुरु का नाम साथ में है तो उससे अपना कदबड़ा होता है, लेकिन उल्टा भी है, आप जब गुरु का नाम आपके साथ होता है, तो आपके साथ उस पूरे गुरु घराने की लाज रहती है, और अपा जब भी आशिरवाद देती थी, तो आशिरवाद में कहती थे सौभागवाती रहो, गुरु घराने की लाज रहे, अपा जी यह अपने नाम के लिए नहीं कहती थी, तो वो अपनी ने अपनी पीडियों तक के, अपने गुरु घराने तक के सम्मान की लाज रखने को कहती, तो यह बहुत बड़ी जिम्मिरारी है, और मुझे लगता है कि जब भी आप मंच पे साभी लगाते हैं, तो आपको पता होता है कि अगला सामने वाला आप जानता है कि आप चाहे लोगीद गाती हों, आप चाहे अवधी गाएं, आप चाहे भोश्पुली, लेकिन आप जिस परंपरा से आ रही हैं, वहां कभी इतनी बड़ी गाईका ने आपको शिष्ष के रूप में स्विकारा है, तो वो कद वो जिम बाहरी तत्व है ही निव हमारे लिए गुरू, तो जब जुनून में जा रही थी कारिक्रम देने तो यह बहुत बड़ा क्रांती कारिक्राम था कि मैं लेंगा पहन करके और पूरी पारंपुरिक वेशभूशा में जाने वाली थी, जबकि आपको पता है ठुमरी गायन पर जारिक पहरों के इक रात्त में जाने खादी थी तो आजित बाइक में न बेले एंगंने यह ब जोटा होड़्या करे और में जास्तु करहाई रही है पाजाये तो इने उन भू सब लगाई है घृता जाना जो करेंगा इजिक है अब को जन कोय स्दूर बड़ाब बता इनो कास्ट होता था तो उनकी ओर से इतना अशिरवाद मिलता था कि एक बार 32 एपिसोड में जाके मैं अटक गई कि नई विधा कौन सी नई गाई की सिखाऊं और क्या सुनाओ तो अप्पा जी को मैंने एक बार फोन किया और अप्पा से मैंने का अप्पा जी कुछ नया कुछ ब दादरा तुम यह जल्ली से सुन लो इसको टोना कह करके गाओ और मैंने जुनूर में गाया कुरब देश से आई गोरिया जद्वादार गईरे मुरे हरी पेनार मुरे हरी पेना सोने के कंग ना आगी दूंगी रनिया जद्वाद फेद लियो रे मुरे हरी पेनार मुरे हरी पेनार आप लोग के मैसेरेज पढ़ती हूं तो यहां गड़ बड़ा जाती हूं कुकि एक से यहां पर इस ने लिखा है कि वह किस्सा बता है कि जब उन्होंने अवनीश के लिए कहा था कि जाये उन पानी पिला यह मा ही कर सकती है मैंने इंटिवियु में बताया कि लख न हमें थी आप जी आइए तो अफा जी नि कि सम बातों की भूब बाते चल रही थी और बाते चलते चलते आपनी शचानक आए और अंदर कमरे में चले गए तो आप जी ने बैट यह कौन से नहीं शादी है ठीक है देख लेंगे अप्पा बुली नहीं बिटा जाओ हम तो यहीं बैठें दिन बर यहीं कहां जाने वाले हम तुम्हारी माँ है ना जाओ पहले दमाद को देखो क्या कहूं मतलब शब्द नहीं मेरे पास इस बड़ा पन इस यह जो मानवियता है यह जो सीखें है जीवन में एक एक सबक बन करके उतर गए उनका प्यार उनका शौक किसने क्या पहना क्या गाया नाओ में बैठकर वो बजड़े पे गंगा के किनारे सेर करने के लिए किसी का कुछ गाना बजाना वो सुनवाने के लिए किसी क्या मिलने जाना सबको एक साथ ले करके जाना सबकुछ एक साथ करना सामुएक्ता में जीती थी हर चीज का उनको इतना उत्सा किसी की शादी सुन ले कोई कभी भी उनके घर कभी भी आ सकता था सब के लिए उनके दरवाजे खुले थे, भोजन अपने आहांतों से बनाने की इतनी शौकीन थे, मुझे याद है कि उनकी बाइपास सर्जरी हुई, और पुलकता में उनको देखने गई सर्जरी के करीब 10 दिन बाद, तो मैं थी और ये यतींद मिश्र जो हैंके पिता जी, विम आपाजी लेटे रहें, फिर खाने के लिए जैसे हम लोग बोले खाना खाओ, खाना खाओ, तो हमें लगा रहे अपाजी भोजन कर लेंगे, मुनी दीडी थी, हम लोग भोजन करने के लिए जैसे ही बैठे, तब तब देखा अपाजी चल कर आ गई, डैनिंग टेबल तक, और बोली वो अमने मालिनी के लिए जो लीची का संदेश बनाया, फ्रिज में जम गया हो जड़ा खिला हो, मैंने, मैंने का अपा, आप लेट ये जांगर के, हमने मुनी देखा पूचा, अपा ने बनाया, उनकी बाइपास सर्जरी हुए, बोली मारिनी बिल्कुल नहीं मा को गा रहे थे, इतने उत्साहित थी, छेने को लीची के गुठली निकाल कर उसमें छेना भर करके फ्रिज में जमाय था कि, क्या बोलू, ये गाने बजानाय का तो अब दुनिया जानती है, लेकिन मैं आज आपको वो पक्ष बता रही हूं जो, उनका कद मेरे लिए सिर्फ संगीत की गुरू नहीं हो, मेरी बिल्कुल अध्यात्मिक गुरू, आप में से बहुत आर्टिस्ट कारिक्रम देख रहे होंगे, गुरू हमारी ऐसी थी, पांच बजे का इदी कारिक्रम है, तो वो अपना देड़ बजे दो बजे तक भोजन करके, देड़ घंटा लेट ल कारिक्रम में इदी उनको बता दिया है कि आपको देड़ घंटा गाना है, तो एक घंटा पच्छेस मिनट में कारिक्रम खतम होगा, भोजन में एक रोटी लेंगी तो एक ही रोटी, दवाई, सोना, जगना, उठना, उनका नुशासन, क्या कोंगो, और इसलिए अप्पा का इतना बड़ा परिवार है, अप्पा से जिनुन सीखा वो उनका परिवार और अप्पा से जिनुन नहीं सीखा जो उनको जानते थे, वो भी उनका परिवार है, क्योंकि वो इतनी स्नेहिल और इतनी आत्मिय थी, कि सब को अपना बना लेते थी, दो चीज़े उनकी सुना रही हूँ जब मौसम जैसा आता था तो उनसे सीखी पहली कजरी और पहली हुरी अरी जिर जिर बर से सवन रास बुंदिया की आई गई लना अब बर खा बहार की आई गई लना दादुर मौर पपी हा बोले अरी पवना बाता बहार की आई गई लना अब बर खा बहार की आई गई लना एक बार अप्पा जिने हम लोग बहुत सारे शिश्यों को एक साथ गवाया बैठी सोचे ब्रीज बां सुनो लगे मेरा खान ना ही आए घान शाम घेरी आई बदरी उनका गई मेरा सबसे पसंदीदा कौन सा है बहुत सारे शिश्यों पसंदीदा है उनकी थुम्री उनकी गई बोली रंग डारूंगी नन्द के लालन पे रंग डारूंगी हां रंग डारूंगी नारी बनाई नचाई छोड़ी हो अरिर बेदी दै दै भालन पे रंग डारूंगी हां रंग डारूंगी रंग डारूंगी नन्द के लालन पे रंग डारूंगी रंग डारूंगी हां रंग डारूंगी अप्पाजी की गाई चीजें बहुत पसंद है एक जो मुझे पसंद हो गाकर आप सबसे विदा ले रहें आये दै आये आरे गंगारे तीपे बंगला छावावाओ मोरे राचाव छावावाओ मोरे राजा अरियावे लहर जमुने की गंगारे तीपे बंगला छावावाओ मोरे राजा छावावा मोरे राजा अरियावे लहर जमुने की आवे लहर जमुने की बंगला छावावावा मोरे मान भावावाओ बंगला चवाया मौर मान भायार एक अच्छी सी खिड की कटवावा मौर राजा अरी आव लहर जमुने की गंगारे तीप बंगला चवावा मौर राजा आव लहर जमुने की आव लहर जमुने की बहुत सारे चीजे अभी एपिसोड उन पर बन सकते हैं आवी तो मैंने शतांच भी नहीं बताया ना उनके बारे में ना उनसे सीखी अपनी स्मृतियों के बारे में ना उस विद्या के बारे में लेकिन अपा जी या गुरू से सबसे बड़ी जो सीख मिली वो ये कि हर पल सीखना चाहिए आप मुझसे वो कजरी सुनते हैं न, कहवा से आवेला, किसन का नयारे पड़ेला, जीर जीर बुंदिया, ये अपपा जीने स्वेम बताया था मैं, कि उन्होंने पदमिश्री हिरालाल यादव भया से सुनी थी, और वहां से ली थी, और मुझे सिखाया, ऐसे जब मैं पाकिस उन्हों को भुलाने में कई सावन, बरस गए साजना, ये दिखाता है कि सुम्बर में जब वे किसी भी परिचे के मोताज नहीं थी, उन्होंने सीखना नहीं समाप्त किया था, तो सच्चा शिश्य वही है, जुरू गुरू बन करके भी आजीवन शिश्य रहे